शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें करती है वो यह जो भी बैंड बजरा ना मेरे सर पे सब उसी की वज़ज से उपसे याद करना ही जाओ तो कुछ याद नहीं आता है उसकी चकल दिख जाती तो और गुस्सा आता है उसे तो मैंस कर से बाहर निकाल करी रहूंगा निकालने वाली एसा सोचने वाली भी वह कौन होती है हम बिलकुल बर्दाश नहीं करेंगे कि कोई आप से ऐसे बात करें घीर्टी कोई मुझसे बात नहीं कर आ चाहते अखें घीए झालिये दीदू आपकी सास ना आपको यहाँ से रवाना करना साहती आपने उनके उस ना कि हमाना है ना कि सार्य लोग यहां पर भूं गहा हैं कि आपने उनके लिए क्या तलह भी और अकन मान नहीं होता है तो हम भी है त antibodies कime चoniaAre किया फाइदा इतना तप कर न उस्कीती अशाइब उसकी तरहे किया अभै किसमत की लखी ने जुड़ी उस दिन से सर्फ हमारे सुख ही नहीं हमारे दुख भी जुड़ गए आप जिसके साथ अपनी किसमत जोड़ बैठी है जिसके साथ अपनी खुशिया जोड़ बैठी है वो आपको इस घर से निकाल रहा था उससे में अगर कोई कुछ बोल जाये तो इसका मतलब यह नहीं होता है कि उसके मन में भी ऐसी बात है तू देख रही है ना भी आभे कि क्या हालत है ऐसे में उनका घुसा किसी दूजरे पर निकल जाता है यू इतना सागा सोच रही है। जोड़ ना इन सब बातों को, चल कहीं बाहर चलते हैं। बाहर चल के आईस्क्रीम काते हैं। अरे कितने दिन हो गए। आप नहीं बदली पर हम बदल गए। और युज खाने पीने की बात करके आबात को पलट नहीं सकते। अगर चाची जी को अपने बेटे की तकलीफ इतनी नज़र आ रही है, उसकी तब्यत की इतनी चिंता है उन्हें, तो आपको माई की क्यों भेज रही है, अपने बेटे को अस्पदाल भेजे ना? क्योंकि सारी समस्या के जड़ तो वही है, हमें काम करते हैं, आपके समस्या ना, हमें सुलझा देने हैं, वहां रहेगा, उसका इलाज भी हो जाएगा और घर की किट-किट बन दे हैं, बसकर किर्थी, क्यों कर रही है यह सब? मैं तेरे आगे हाथ जोड़ी हो कीर्थी, जिस ऐसा अभे के बारे में कुछ भी मत बोल, मुझे उमीद है, उत दुबारा से चल्दी ठीक हो जाएंगे, और तो देखना ना, फिर सब ठीक हो जाएगा, देदू, आपने हमें पढ़ाया, आगे बढ़ने की प्रेर ना दी, और आज हम जो भी है ना, सिफ आपके कारण है, दीदू, हम अपने आत्म विश्वास से कह सकते हैं कि इतने सालों में हमने जो भी दुनिया देखी, इस अच्छाई का ना, ओई फाइदा ना, क्योंकि आप मुझे बल गिरेगी है, तीदू, ऐसे अंधा विश्वास करके, क अच्छाई दिखा रहे हैं, जो आप डेखना ही नहीं चाह रहे हैं, आज उस अभे ने आपको रोड पे ऐसे ही फेग दिया, कलगो पतानी आपके सब क्या कर दे वो, यही तो मैं तुझे बताने की कोशिश कर रही हूं, किर्थी, अभे ने मुझे जान बुझ का दक्का न जिस इंसान को शांत रहने की दवाई दी जा रही है, इसका खुद पे काभू ही नहीं है, एक मिनट, यह तु सही कह रही है, किर्थी, कहीं ऐसा तो नहीं है कि यह नए दवाईों का, अभे पर कोई असर ही नहीं हो रहा, आप ना, डॉक्टर नीरस से इप बात करिये, किसी को भी मेरी बात समझ में नहीं आती है, अभी भी देख ले, सारे के सारे ना, श्रदा का दुखड़ा सुनने लगे हैं, अतानी इतनी जल्दी सब की चहीती कैसे होगी है वो, भे यार, तेरी बात सूनके ऐसा लग रहा है, जैसे कोई बहुरानी अब अबनी सास के बार में अब दिवाली की शॉपिंगर ले, चल, अब दिवाली की शॉपिंगर ले, चल, हट वेर मार्कित तो आगे है, तुने भाई क्यों रोक दी अभी से? वो, क्योंकि मुझे यहीं उतरना है, एक काम कर तू जा के शॉपिंग साठ कर, मैं तर को मिलता हूँ तो जहाना तर को मिलता हूँ मैं, तो शॉपिंग स्टार्ट कर, मैं आकर बताता हूँ लेकिन जाया रहा हूँ घर पर नौकर और यहां चौदरी बना घून रहा है, चल क्या रहा है? जाया रहा है, चलने से पहले ही गाड़ी पंचर, फिर से हार गया वाल है जिब मैं कुछ गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए यह हो गए टाय टाय पिस्ट है ना पैसार, बाटो ना तुम जाओ बाटो याग घर पर बरतन गंदे पड़े हैं और तुम यहां पत्ते केल रहा है और यह पैसे, ऐसे कहां से आया तेरे पास, चोरी किया ना तुने अरे, नहीं भीया, दसी दसी केल रहा हूँ, देखो ना देखो, यह मेरे खुद के पैसे हैं तेरी शकल पर मकारी ना मैंने पहले देनी देख ली थी अफटा फट बता, और क्या-क्या गंदे शौक पाल रखे दून अरे, भाईया शगुन के लिए खेल रहा था अच्छा, शगुन पर ताज खेलते हैं, वाँ भाईया सब खेलते, और उसमें गलत क्या है पस लक्ष्मी मा को थोड़ा अज़ा प्रणाम कर लेते हैं मैं तो कहता हूँ एक पर आप ट्राइगा भाईया एक पर आपकासम बजा जाएगा चल जल दिवाली बे गंदे काम कर रहाएगा उचसे अट ऐसा व्या बुरा मत मानेगा लेकिन लक्ष्मी मा के सामने भीक बागना अच्छा है यह थोड़ा सा धिमाग लगा के मा के आशिरवाद से थोड़ा से पैसे जीत ले आप बताओ और इसे ना सब शुब मानते हैं आप एक काम कीजे ना महनत करके अपनी महनत भी कमाई में से ढाई लाग पर मुझे आभी क्या भी दे दीजे मैं तुरंत यहां से चली जाओं और अगर नहीं दे सकते ना तो चुप चाप मुझे इस घर में बरदाष्ट कीजे जितनी जल्दी पैसे एकटे कर लूँ है उतनी जल्दी उस श्रदों के अपने कर से बहार निकाल सकते हैं डॉक्टर, घर में सबको ना बहुत जादा चिंता हो रही है ऐसा लग रहा है जैसे दवाई का उन पर कोई असर ही नहीं हो रहा है शान्त होने की बजाए उनका गुस्सा उनकी बेचैनी और जादा बढ़ती जा रही है ऐसा लग रहा है जैसे उनका दिमाग को जादा ही तीजी से काम कर रहा है पट अब पेंशन मत दीजे हमें काम करते हैं हम उनकी दवाईयों की डोसेज बढ़ा देते हैं अब लेकिन डॉक्टर इससे अब है की सेहत पर कोई बुरा असर तो नहीं होगा ना मेरा मतलब है ऐसे दवाईयों का बहुत जादा साइट इफेक्ट भी होता है इसी लिए उसकी सेहत की चिंता तो है सबको मैंड़ अब देखिए कैसे आपका तेज दिमाग थीरे थीरे उसके दिमाग को सोते हुए देखेगा पागल हो जाएगा और क्या डॉक्टर नीरच क्या सोच रहे हैं आप सब ठीक तो है ना आप इतना मत सोचे मिस्स तिरपाथी हम पेशन के लिए भाही करेंगे जोस के लिए बैस्ट एक काम करते हैं हमें अब भाही के भीएवेर में अगर थोड़ी सी भी इंप्रूमेंट नजर आई तो हम डोसेज कम कर देंगे सिलाल आप उनके खाने पिने का ध्यान रखिए अब बिल्कुल फिगर मत कीजिए सब पढ़े आई होगा मढ़िया तो होना ही था अब ये तीपाथी के पत्ते हैं ये तीन बाजशा टेबल पर वो जीती इस बाजशा की दिमाग पूरा साथ नहीं है पर किसमत देखो कैसे जोर मार नहीं है जब से बैठा है जीती रहा है अले कहा जल दिये अभी तो मज़ा आना शुरू हुगा लगे हाथ दो दो हाथ और खेल लेते हैं अले बैठो ये बैठो बैठो जादा चहकर है मतलब जीत का नशा अब गलती करेगा बढ़िया है हरा वबा सब वापस ले लोंगा अब की बार बाजी मुझे बिछाने दो लेवाई तो कर ले यार इस बार की बाजी धमाकेदार होगी कैसे इस बार की बाजी जो जीता वो जीता और सारे पैसे उसी के अब मेधान में उतर ही गए हैं तो ड़न यह जीता तो मेरा सारा उधार चुकता जिता दे झाल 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 मेरा मेरा वरुन जी का फून, वो तो अभय के साथ थे, कहीं कुछ, हलो, वरुन जी, क्या हुआ सब ठीक तो है, अभय के साथ थे, उनके तपया तो नहीं बिड़ गड़ गई ना, अरे श्रद्धा, तुम चिंदा मत करो, उसके तपया ठीक ही नहीं, बल्कि बिल्कुल चकाचक है, बल्कि वो तो मजे से नोट गिन रहा है, काश तुम भी देख पाती, नोट गिन रहे मतलब, बात यह है कि हमारे अभय भाई कुनाल और बाकी कुछ लफंडरों के साथ बैठके, जुएका खेल खेल रहा है, क्या, अभय जुआ खेल रहा है, अरे हा, और सिर्फ खेल ही नहीं रहा, बल्कि हमारे होनार अभय भाई जीत भी रहे है, फरुन जी, यह चो कुछ भी हो रहा है न, सब कुछ उस कुनाल की व अभय का इन दिनों जैसा मूड रहता है न, जैसे में हम, हम उन्हें सब कुछ बहुत पहार से ही सभगा सकते हैं, अभय काम कीची आप उन्हें जल्दी से जल्दी घर लेकर आजएए, ठेके, अभय इन दिनों कुछ काम नहीं कर रहे हैं न, इसी वज़े से उनका दिमाग दूसरे दिशा में भटकता जा रहा है, अगर घर पे ये बात ममी जी को पता चल गए या घर में किसी को पता चल गए कि अभय जुआ खेल रहे हैं तो, नहीं, नहीं, मुझे अभय के लिए कोई अच्छे से काम का पता करना होगा अरे कोई कामे मदद करेगा या नहीं, रि तू, आर्ती कहा हैं सब लोग? आजाएंगे न, अर्ती रितू? भावी, हम क्या बताएं? जब आपको लगे कि कोई काम होने वाला नहीं है और वो हो जाए, तो इंसान ना खुशी से बिलकुल पागल ही हो जाता है अब आप ही देखे न, दो साल बाद अभे हमारे साथ दिवाली मनाएगा हम आपको बता ही नहीं सकते हैं कि हमें कैसा महिसूस हो रहा है अरे श्रदा, बिलकुल सही समय पे आई हो देखो, बहुत काम बाकी है, तो तुम एक काम करो, तुम तोरन बनाओ, हम तब तक मिठाई बनाते हैं है ना बाभी? जी ममी जी हाई हमारे अभे भाई, कुनाल और बागी कुछ लफंडरों के साथ बैठके जुएगा खेल खेल रहे हैं मुझे पता आप कहां से आ रहे है यह हमारी किरायदानी शर्दा के एडवांस में से दस हजार माइनस मैं सर्फ इमानदारी के पैसे लेती हूं जुए समगलिंगा सट्टे से बनाएवे पैसे नहीं तो इसका मतलब हमारा को हिसाब हुआ ही नहीं अब हमारे स्टोर रूम के इतनी अंधिरी गुफा से ना यह लाइट निकालने के लिए मुझे तो ऐसे गोल्ड मेडल मिल जाना चाहिए अब लाइट तो मिल गे लेकिनी जलेंगी या नहीं इसकी कोई गैरंटी नहीं है वारा डोरानी उसी गुफा के बार हमने जलाइन ब पता चला आपस में खुदी चिपकर करंट लग गया हम हाँ पिर गया लो चलो अरे इसाब ना से मेरी हिसाब आली डाइडी वापिस दो नहीं दोंगी डाइडी वापिस यह भी करें जाके लिख लीजे आप हम क्या सर्कस में बन गोरिला हैं जो दूर से देख रहे हो आ के मारी मदद करो हाँ अरे अरे अर्थी तुम अपनी जिम्मेदारी कब समझोगी हां किसना काम पड़ा है हां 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 बहुत काम पड़ा है हमें बहुत काम पड़ा है हमें बहुत काम करना है चलो चलो काम कर आपके नहीं बातों में लग जाते हैं, चलो प्रूब क्या मुसीबत है यारी अधे आप दो मिनट शांती से खड़े नहीं रख सते क्या ताके तुम मुझाती रहो ** ** ** ** ** थनधो क्या है, बिससे खरिके भागता है तुम बंध कर सखती हो नहारे सिपस्ताून हमेशा थुम्हारी वझे से मुसीबत में फ़सता हूंँ ना तुम ये ले जाएनि वह भागती ना ये सब शांता ना मेरे पीछ्यानिटे ले गागते दीयरी ले लिए झाल झाल ये बार बार पच्छ कैसे तुछ अलो तब तक बचेगारे तुछ इसका पैसा लेकर फरार होने के चक्कर में पता है ना वो पाताल से भी निकाल लेगा तुझे तो नहीं नहीं मैं सब लॉटा दूँगा अगर कल शाम तक पूरा पैसा नहीं मिला ना तो इस बार दिवाली के दिन राउंड की जगा कुनाल जलेगा पटाकों के साथ पटाकों से बचना है तो जल्दी पैसा ढून कुनाल अच्छे खासे जीते थे इसने जुए में कर दो झाल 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 यह तों कद दसी हजार तो अड़े पे तो लगा था कि बड़ा हाथ भारा इसने पापकी कि ने सोका क्या करूं किसके आगे जूँ किसके आगे चिला आज चिलाना पड़े तो हम बेशक चिलाएंगे पर हमें जबाब चाहिए दीदू बॉर्टी चाची जी आर्टी सावाईए यहाँ क्या हो गया सुबह सुबह इस थरह से क्यों चिलारी है क्या बात हो गई है बात महीं हुई है तीदू मानु जैसे तूफान आगया है वो भी यहां हमारे घर में एक आईपीस गर में और आप्श रहे ए कि क्या हो गया अरे अरे तीरती रानी अनाम से अपने टॉक टॉक वाली भाशा में दो चार शब्दों में हमें समझाओ कि क्या हुआ हमारा सबसे महंगा हार चोरी हो गया वो भी हमारे घर से वारू जी कुनाल के तलाशी लीजे कुनाल के बास कोई हर नहीं घर में इतने सारे लोग है तो सब को तलाशी देनी चाहिए और मुझे भी आरती चुप झाल के बास को तलाशी जी चाहिए झाल के वार नहीं जी चाहिए झाल